नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने चैनल पर। मैं RAJSHREE PAREEK आप सबका स्वागत करती हूँ। हम कर रहे थे कक्षा आठवीं के rajasthan adhyayan, अब तक छः पाठ कर लिए हैं। आज हम करेंगे सातवां पाठ जिसका नाम है विकास परियोजनाएं। चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात दी गई है कि कोई भी योजना या कोई भी कार्यक्रम है उसका नाम दिया गया है और उसका उद्देश्य क्या है वो दिया गया है। और चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सरकार द्वारा जनता के हित के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, कृषि, उद्योग, आधारभूत संरचनाएं, महिला, बालिका एवं दिव्यांगजन आदि के लिए कल्याणकारी कार्य किए जाते हैं। राज्य सरकार केंद्र सरकार के साथ मिलकर भी कई योजनाओं एवं कार्यक्रमों का संचालन करती है। सरकार द्वारा संचालित कार्यक्रमों एवं योजनाओं द्वारा ही राज्य का चहुमुखी विकास संभव है। एकदम नॉर्मल बात आ रही है। सरकार द्वारा संचालित योजनाओं में कृषि संबंधी, स्वास्थ्य, महिला सशक्तिकरण संबंधी, ग्रामीण विकास संबंधी एवं आर्थिक क्षेत्र की योजनाएं प्रमुख हैं, जिनका अध्ययन हम इस पाठ में करेंगे। तो अभी पहले हमें क्या दी गई है, कृषि संबंधी योजनाएं दी गई है। कृषि संबंधी योजनाएं दी गई है। पहली योजना का नाम क्या है? पहली योजना है कृषि कल्याण कोष। कृषि कल्याण कोष जो योजना है उसका उद्देश्य क्या है? किसानों को उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान करवाना। कृषि कल्याण कोष किसानों को उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान कराना, तभी जो कृषक जन है उनका कल्याण होगा, उनके कोष का कल्याण होगा अगर उन्हें उचित मूल्य मिलेगा। तो कृषि कल्याण कोष किसानों को उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान कराना। दूसरा है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, इसका मतलब क्या है? गेहूं और दालों की उन्नत किस्मों का उत्पादन। नॉर्मल है। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में क्या है? कृषि और संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर बढ़ाना। कि विकास क्या होगा जब जो वृद्धि दर है वो बढ़े। तो जब कृषि और संबंधित जो उससे संबंधित जो क्षेत्र है वहाँ पे वृद्धि दर बढ़ेगी तो क्या होगा? राष्ट्रीय कृषि का विकास होगा। तो राष्ट्रीय कृषि विकास में क्या है? कृषि और संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर बढ़ाना। अगला है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इसमें क्या है? फसलों को उन्नत बनाने के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना है। कि फसलें उन्नत कब होगी? जब उन्हें पानी उपलब्ध होगा। अब पानी किससे उपलब्ध करेंगे? राजस्थान में जनरल देखा जाए तो सिंचाई से करेंगे। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना क्या है? फसलों को उन्नत बनाने के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध करवाना। आगे कौन सी है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, इसमें क्या है? फसलों को बीमा करके किसानों को राहत देना। एकदम नाम से नाम पता लग रहा है। राष्ट्रीय आयुष मिशन, एक आएगा आगे आयुष्मान भारत, तो उसके साथ में इसे कंफ्यूज नहीं होना है हमें। अभी पहले हम राष्ट्रीय आयुष मिशन ही पढ़ते हैं। तो राष्ट्रीय आयुष मिशन क्या है? औषधीय पौधों की खेती को प्रोत्साहन तथा दवाओं के लिए कच्चे पदार्थों की उपलब्धता को सहज बनाना है। आयुष मिशन जो किससे संबंधित है? कृषि से संबंधित है। और इसमें क्या ये इंपॉर्टेंट है, पहली बात तो ये ये कृषि से संबंधित है। कृषि संबंधी योजना है कौन सी? राष्ट्रीय आयुष मिशन। और है क्या? औषधीय पौधों की खेती को प्रोत्साहन देने के लिए और दवाओं के लिए कच्चे पदार्थों की उपलब्धता को सहज बनाने के लिए। फिर है किसान कलेवा योजना, किसानों को गुणवत्तायुक्त आहार पाने के लिए आर्थिक सहायता देना। कलेवा हम क्या कहते हैं? कोई भी कोर खाते हैं, रोटी का टुकड़ा खा रहे हैं, कुछ भी एक पीस होता है ना, उसे हम कलेवा कहते हैं। फिर जो हम सुबह सुबह नाश्ता करते हैं, कई लोग कई लोग उसे भी कलेवा कहते हैं। तो किसान कलेवा इस नाम से हमें पता लग रहा है कि गुणवत्तायुक्त आहार पाने के लिए उन्हें आर्थिक सहायता देना है किसान कलेवा योजना। फिर है राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना। इसमें क्या है? कृषि कृषि व्यापार के लिए व्यापारियों, कृषि श्रमिकों एवं मजदूरों को वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाना। कि अब राजीव गांधी कृषि साथी सहायता, कृषि साथी सहायता, इसमें क्या करेंगे? जो कृषक हैं, जो उनके साथी उनके साथी कौन हो गए? मजदूर हो गए, व्यापारी लोग गए, कृषक श्रमिक हो गए, ये किसमें चाहिए? उनके व्यापार में चाहिए। तो इन सभी को वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाना है। किसका काम? राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना का उद्देश्य। फिर है आर्थिक क्षेत्र की योजनाएँ। अब हम पढ़ेंगे क्या आर्थिक क्षेत्र की योजनाएँ। अब तक हमने क्या पढ़ी? कृषि संबंधी योजनाएँ। आर्थिक क्षेत्र में चार योजनाएँ दी गई है। पहली योजना क्या है? भामाशाह रोजगार सृजन योजना। भामाशाह रोजगार सृजन योजना, भामाशाह नाम किसमें पढ़ते हैं कि महाराणा प्रताप को इन्होंने धन की सहायता करवाई थी, वित्तीय सहायता करवाई थी। तो भामाशाह रोजगार सृजन योजना में क्या है? युवा शक्ति, बेरोजगारों, महिलाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांगजन, इनको स्वरोजगार के अवसर प्रदान कराना। भामाशाह रोजगार सृजन में क्या है? रोजगार सृजन हमें नाम दिख रहा है, तो इसमें किस किस को मिल रहा है? लगभग सभी को मिल रहा है। कौन कौन? जो शिक्षित बेरोजगार है, महिलाएं, अनुसूचित जाति, जनजाति, दिव्यांगजन, इन सभी को कि एस सी, एस टी, वीमेंस और जो दिव्यांगजन हो गए वो, और जो पढ़े लिखे बेरोजगार है, शिक्षित बेरोजगार है। फिर दूसरा क्या है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। ग्रामीण कौशल योजना है तो हम इसमें क्या जानेंगे कि जो ग्रामीण युवा है ना, उनके कौशल विकास द्वारा गरीबी का निवारण करना। ग्रामीण युवाओं के कौशल विकास द्वारा गरीबी का निवारण क्या है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। फिर है मुख्यमंत्री युवा संबल योजना। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना क्या है? शिक्षित युवाओं को दो वर्ष की अवधि के लिए बेरोजगारी भत्ता देना। कितने वर्ष के लिए? दो वर्ष के लिए। सीएम युवा संबल योजना यानी कि मुख्यमंत्री युवा संबल योजना में शिक्षित युवाओं को दो वर्ष का बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। आगे है भामाशाह योजना। ऊपर ऊपर क्या आई थी? भामाशाह रोजगार सृजन योजना। उसमें क्या किया जाता था? जो शिक्षित बेरोजगार थे, महिलाएं, अनुसूचित जाति, जनजाति, दिव्यांगजन, इनको स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराए थे। और भामाशाह योजना में क्या कर रहे हैं? वित्तीय हो या गैर वित्तीय हो, इनके जो लाभ लाभ हो रहे हैं सीधे जरूरतमंदों तक पहुंचाना। ये क्या है? भामाशाह योजना के वित्तीय और गैर वित्तीय लाभों को सीधे जरूरतमंदों तक पहुंचाना। अभी हमने कौन सी पढ़ ली? अब हमने पढ़ ली आर्थिक, आर्थिक और कृषक पढ़ ली। अब हम पढ़ेंगे स्वास्थ्य योजनाएं। राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना। जननी शिशु सुरक्षा योजना की किसकी सुरक्षा? जननी और शिशु की। तो मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करना कैसे होगी? जब हम उनकी सुरक्षा करेंगे तो राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना। आशा सहयोगिनी, आशा सहयोगिनी हम देखते हैं कि जो पल्स पोलियो वाली दवाई होती है या फिर ऐसे जो छोटे ये जो काम होते हैं कि घर पे जो पोषण आके दिए जाते हैं और जो पोषण सहायक सेवा दी जाती है, तो ये सभी कौन करते हैं? आशा सहयोगिनियाँ की गई। तो इसका उद्देश्य क्या है? गर्भवती महिलाओं के सुरक्षित प्रसव, स्वास्थ्य की देखभाल, घर पर पोषण एवं पोषण सहायक सेवा उपलब्ध कराना एक क्या है जो आशा सहयोगिनी कार्यक्रम है उससे संबंधित है। फिर है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन। इसमें क्या दिया गया है? ग्रामीण एवं शहरी शहरों में स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करते हुए न्याय संगत, सस्ती एवं गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सेवाओं को सार्वभौम बनाना।
ठीक है, क्या है कि ग्रामीण शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करते हुए न्याय संगत, सस्ते एवं गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सेवाओं का सार्वभौम बनाना। फिर आगे क्या है, जननी एक्सप्रेस। क्या है, जननी एक्सप्रेस। जननी एक्सप्रेस के अंदर क्या है कि गर्भवती महिलाओं एवं नवजात शिशुओं को चिकित्सा स्थानों तक लाना एवं घर ले जाना। क्या है, गर्भवती महिलाओं एवं नवजात शिशुओं को चिकित्सा स्थानों संस्थानों तक लाना एवं घर लाना, ये क्या है, जननी एक्सप्रेस। जननी किसे कहते हैं, जन्म देने वाली को। अब जननी एक्सप्रेस आ गया, हम क्या सुनते हैं, एक एक्सप्रेस हाईवे के बारे में सुनते हैं, एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में सुनते हैं। तो जननी एक्सप्रेस में क्या होगा कि जो गर्भवती महिलाएं हैं या जो नवजात शिशु हैं, इनको चिकित्सा संस्थानों तक लाना और वापस उन्हें घर ले जाना क्या है, जननी एक्सप्रेस योजना या उसके कार्यक्रम का उद्देश्य है। हमने पीछे क्या पढ़ा था, आयुष मिशन पढ़ा था। क्या पढ़ा था, आयुष मिशन। अब यहाँ क्या है, आयुष्मान भारत। हमने राष्ट्रीय आयुष मिशन में क्या पढ़ा था कि औषधि पौधे जो थे उनकी खेती के प्रोत्साहन के लिए या दवाओं के कच्चे पदार्थ की जो अवेलेबिलिटी है, उपलब्धता है, उसको सहज बनाने के लिए क्या है, राष्ट्रीय आयुष मिशन। अब यहाँ पर क्या है, आयुष्मान भारत। तो इसमें क्या है, आयुष्मान भारत में क्या है, सरकारी एवं निजी अस्पतालों में सामाजिक एवं आर्थिक रूप से पिछड़ी जातियों को कैशलेस इलाज उपलब्ध कराना। किसमें, सरकारी और निजी अस्पताल दोनों जगह हैं। आयुष्मान भारत में सरकारी और निजी अस्पताल दोनों हैं। यहाँ पे सामाजिक हो चाहे आर्थिक रूप से पिछड़ी जातियाँ हों, उनको कैशलेस इलाज उपलब्ध करवाना। आगे कौन सी है, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना एवं मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना। नाम से पता लग रहा है कि सर्वाधिक उपयोग में आने वाली दवा राज्य के सभी चिकित्सा संस्थानों में निःशुल्क उपलब्ध कराना एवं वहाँ बीमारियों की निःशुल्क जांच प्रदान कराना। सीधा नाम से पता लग रहा है, निःशुल्क दवा योजना और निःशुल्क जांच योजना। हमने पढ़ ली स्वास्थ्य, कृषि और आर्थिक। अब हम पढ़ेंगे महिला सशक्तिकरण संबंधी योजनाएं। पहली योजना क्या है, पहली योजना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बी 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 पी 2015 में लागू हुई थी ये, जनवरी 2015 में। कन्या भ्रूण हत्या रोकना और बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन देना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो बेटी बचेगी कैसे, कन्या भ्रूण हत्या रोकने से, और प्रोत्साहन कैसे मिलेगा बालिका शिक्षा को, बेटी पढ़ाने से। फिर है स्वावलंबन योजना, गरीब महिलाओं, विधवा, परित्यक्ता यानी कि जिन्हें छोड़ दिया गया हो, परित्यक्ता का अगर शब्द तो शब्द अर्थ देखा जाए तो छोड़ी हुई होता है, तो गरीब महिलाओं, विधवा, परित्यक्ता और ग्रामीण महिलाओं के जीवन स्तर में सुधार लाने के है स्वावलंबन योजना। सुधार कैसे आएगा, जब वे लोग स्वावलंबी होंगे, खुद के मतलब किसी और पर डिपेंड नहीं होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे, तब वो क्या हो गया, उनका जो जीवन स्तर है उसमें सुधार आएगा। तो हम ऐसे याद कर सकते हैं कि स्वावलंबन योजना किससे संबंधित है कि गरीब महिला हो, चाहे विधवा हो या परित्यक्ता हो, जो ग्रामीण महिलाएं हैं उनके जीवन में सुधार लाना। आगे क्या है, साझा साझा अभियान। साझा अभियान में क्या है, बाल विवाह से मुक्ति प्राप्त करना। अब भी लगभग 80% से ज़्यादा जो है बाल विवाह रुक चुके हैं वैसे राजस्थान में, पर फिर भी 20% तो है ना, तो उसे भी रोकने के लिए साझा अभियान क्या है, बाल विवाह से मुक्ति प्राप्त करना है साझा अभियान। फिर है गरिमा बालिका संरक्षण एवं सम्मान योजना। गरिमा बालिका एवं संरक्षण सम्मान योजना बालिका संरक्षण में संलग्न व्यक्तियों एवं संगठनों को सम्मानित करना। अब लोग क्या कर रहे हैं, अपनी गरिमा बना रहे हैं कैसे कि जो बालिकाएं हैं उनका संरक्षण करके, तो अब गरिमा बना रहे हैं तो गरिमा बना रहे हैं तो उन्हें सम्मानित किया जाना चाहिए। तो हम याद क्या करेंगे कि जो गरिमा बालिका संरक्षण सम्मान योजना, उसमें क्या होगा, बालिका संरक्षण में जो संलग्न है व्यक्ति हैं या कोई भी अगर संगठन है, N G N N G O है, तो उन्हें सम्मानित किया जाएगा। फिर है मुख्यमंत्री राजश्री योजना। मुख्यमंत्री राजश्री योजना लड़कियों में शिक्षा एवं स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार लाना क्या है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना। अब है I M Shakti fund. I M Shakti fund, इसमें क्या है, महिला स्वयं सहायता समूह। महिला स्वयं सहायता समूह को आर्थिक सहायता प्रदान कर महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना क्या है, I am Shakti fund. फिर है, हमने पढ़ ली महिला आर्थिक स्वास्थ्य और कृषि। अब हम पढ़ेंगे ग्रामीण विकास की योजनाएं कि ग्रामीण विकास के लिए जो योजना चलाई गई है कौन सी है। तो है पहली है मुख्यमंत्री आदर्श ग्राम पंचायत योजना। तो चयनित गांवों में कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण के साथ साथ लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास करना। आदर्श ग्राम पंचायत क्या होगी, कहाँ कौन सी होगी, जहाँ पर लोकतांत्रिक मूल्य अच्छे होंगे, कृषि अच्छी होगी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण, मतलब हर चीज़ अच्छी अच्छी होगी। तो अब वो आदर्श ग्राम पंचायत होंगी। तो इस योजना को हम ऐसे याद कर सकते हैं कि आदर्श ग्राम पंचायत योजना जो है उसमें क्या है कि चयनित कुछ गांवों का चयन किया जाएगा, उसमें कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण और इसके साथ साथ में जो लोकतांत्रिक मूल्य है उनका विकास किया जाएगा। अगली है स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत अभियान। ये हम सभी को पता है। स्वच्छता हेतु देश को खुला शौच मुक्त बनाना, कचरे का संग्रहण एवं निस्तारण आदि है। फिर है अटल भूजल योजना। भूजल यानी कि जो अंडरग्राउंड वाटर होता है वो अटल भूजल योजना में क्या है, सामुदायिक सहयोग के माध्यम से भूजल प्रबंध में सुधार लाना। सामुदायिक सहयोग से भूजल प्रबंध में सुधार लाना क्या है, अटल भूजल योजना। फिर है special area development programme, S A D P. सीधा एस ए डी पी भी लिखा हुआ आ सकता है। S A D P special area development programme. Special area development programme में क्या है, विशेष क्षेत्रों जैसे कि मेवात, डांग, मगरा और ये जो सीमांत क्षेत्र है इनका विकास करना। कि जो स्पेशल क्षेत्र होते हैं ना, जिन्हें हम यूँ कहते हैं मेवात, डांग, मगरा, ये जो एरिया है इनका विकास करना क्या है, स्पेशल एरिया हो गए, इनका डेवलपमेंट करना है, विकास यानी कि डेवलपमेंट करना है, और ये एक प्रोग्राम ही है। तो स्पेशल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसमें क्या करेंगे, विशेष क्षेत्रों का विकास करेंगे। फिर है मनरेगा यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। ग्रामीण परिवारों को वर्ष में न्यूनतम सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराना, ये क्या है, मनरेगा। ग्रामीण परिवारों में वर्ष में न्यूनतम सौ दिन का रोजगार उपलब्ध करवाना। अभी एक आई थी इंदिरा गांधी शहरी, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। तो आप मुझे कमेंट में बताइए कि वो शुरू कब से हुई है। ये साल तो हमें पता है कि हुई 2022 में शुरू है। अब मुझे डेट और मंथ लिख के बताइए कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना कब से शुरू हुई थी और किस जगह से उसे लॉन्च किया गया था। फिर है प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण क्षेत्रों में पक्के मकान उपलब्ध कराना। प्रधानमंत्री आवास योजना क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों में पक्के मकान उपलब्ध करवाना। आवास यानी कि घर ही होता है, रहने की जगह होती है। तो प्रधानमंत्री हैं तो ऐसे तो है नहीं कि कच्चा काम करेंगे, पक्का ही काम करेंगे। तो हम ऐसे याद कर सकते हैं कि प्रधानमंत्री आवास योजना में क्या है, ग्रामीण क्षेत्र है लेकिन वहाँ पे पक्के मकान उपलब्ध कराना है। फिर है ग्रामीण गौरव पथ। ग्रामीण गौरव पथ में क्या है, ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना। सीधा सीधा प्रश्न आ जाएगा कि कौन सी योजना है जिसके अंदर जो ग्रामीण सड़कें उनको मेगा हाईवे से जोड़ा जाता है, तो उत्तर क्या होगा, ग्रामीण गौरव पथ होगा। और अगर पूछा जाए कि ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का विकास कौन सी योजना द्वारा हो रहा है, तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना द्वारा है। इन दोनों को मिक्स नहीं करना है। ग्रामीण गौरव पथ से तो क्या हो रहा है, मेगा हाईवे से जोड़ा जा रहा है ग्रामीण सड़कों को, और ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का विकास किसके द्वारा हो रहा है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना द्वारा हो रहा है। आगे क्या दिया गया है हमें, अब इनके बारे में थोड़ा दिया गया है, पढ़ते हैं। इन प्रमुख योजनाओं के अलावा ग्रामीण गैर कृषि विकास अभिकरण, ग्रामीण गैर कृषि विकास अभिकरण, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम रिको, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास विकास निगम R I I C O RIICO, Rajasthan लघु उद्योग निगम लिमिटेड राजसीको, राजसीको। आप मुझे कमेंट में बताइए कि राजसीको के अभी वर्तमान में एम्बेसडर कौन है। मैं बता देती हूँ कौन है, रूमा देवी है। कौन है? रूमा देवी है। औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रहे हैं कौन से, राज्य सरकार रिको। इसी तरह शिक्षा के क्षेत्र में निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण योजना, विद्यार्थी सुरक्षा दुर्घटना बीमा योजना, गार्गी पुरस्कार, निःशुल्क साइकिल वितरण योजना, लैपटॉप वितरण योजना, मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना, अक्षय पेटिका योजना और भी चल रही हैं, जैसे कि कालीबाई कालीबाई भील मेधावी छात्र होते हैं, उनमें स्कूटी वितरण हो रहा है, तो ये स्कूटी वितरण में ही आ गया। फिर है समाज में कमजोर एवं उपेक्षित वर्गों के सर्वांगीण विकास के लिए, सर्वांगीण यानी कि हर तरफ के विकास के लिए राज्य सरकार द्वारा विशेष ध्यान दिया जाता है। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अनुप्रति योजना, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना, विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना, सहयोग एवं उपहार योजना, वृद्धावस्था पेंशन योजना, मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना, मुख्यमंत्री विशेष योग्य जन सम्मान पेंशन योजना, इन सभी को क्रियान्वित किया जा रहा है। फिर है राजस्थान की लोक कल्याणकारी योजनाओं का लाभ आमजन को सरलता, सुगमता और पारदर्शिता रूप से पहुंचे, इसके लिए राजस्थान जन आधार योजना 2019 प्रारंभ की गई। राजस्थान जन आधार योजना 2019 क्या कि राज्य के लोक कल्याणकारी योजनाओं का लाभ आमजन को सरलता, सुगमता एवं पारदर्शिता रूप से पहुंचे। कौन सी आरंभ की गई ये योजना? राजस्थान जन आधार योजना 2019, जिसके तहत प्रदेश के निवासी परिवारों को जन आधार कार्ड प्राप्त होगा। इस कार्ड को सरकारी योजनाओं एवं सुविधाओं के लाभ लेने तथा पहचान व पते के प्रमाण के लिए भी काम लिया जा सकेगा। अब है सतत विकास गोल, यानी कि सतत यानी कि क्या होता है, कंटिन्यूस, बिना ब्रेक के तो सतत यानी कि विकास यानी कि डेवलपमेंट, गोल यानी कि लक्ष्य, सतत विकास गोल यानी कि कंटिन्यूस डेवलपमेंट गोल जो है 2030 का है। इसके बारे में क्या बताया गया है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों द्वारा 2015 में सतत विकास एजेंडा अपनाया गया था। कब? 2015 में सतत विकास एजेंडा अपनाया गया था। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, यूएनओ द्वारा। इस कार्य योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है? गरीबी को सभी रूप से एवं सभी जगहों से समाप्त करना। क्या लक्ष्य है? गरीबी को सभी रूप एवं सभी जगहों से समाप्त करना। किसका लक्ष्य है? जो सतत विकास गोल है 2030, उसके द्वारा कब एजेंडा अपनाया गया? 2015 में। किसके सदस्यों द्वारा? यूएनए के सदस्यों द्वारा। इसके द्वारा चयनित लक्ष्य कितने हैं? इसके द्वारा चयनित लक्ष्य जो है उनकी संख्या कितनी है? सत्रह है। और कब तक लक्ष्य पाने का समय रखा गया? 2030 तक। अब इसमें लक्ष्य हैं कौन कौन से? सत्रह। गरीबी का अंत, इनमें से मतलब ऐसा क्वेश्चन उठा सकते हैं अगर थोड़ा अच्छा पूछा जाए कि निम्नांकित में से कौन सा सतत विकास गोल का लक्ष्य नहीं है, तो इनमें तो हमें एक बार इन्हें पढ़ लेते हैं। गरीबी का अंत हो, भूखमरी समाप्त हो, अच्छा स्वास्थ्य और जीवन स्तर, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, लैंगिक समानता, शुद्ध जल एवं स्वच्छता, फिर है किफ़ायती एवं स्वच्छ ऊर्जा, सम्मानजनक कार्य और आर्थिक विकास, उद्योग, नवाचार एवं बुनियादी ढांचों का विकास, असमानता में कमी, संधारणीय शहर एवं समुदाय, सतत उपभोग एवं उत्पादन, जलवायु परिवर्तन, और कौन सी है? पानी में जीवन यानी कि जल जीवन, भूमि पर जीवन, सॉरी पानी में जीवन, भूमि पर जीवन, शांति न्याय सुदृढ़ संस्थान, लक्ष्य प्राप्ति में सामूहिक भागीदारी। इन विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में हमारे गांव भी विशेष प्रयास कर रहे हैं। अब है यहाँ पे शब्दावली। शब्दावली क्या? सतत यानी कि निरंतर, इंग्लिश में बोले तो कंटिन्यूअस, क्या कंटिन्यूअस, सृजन यानी कि निर्माण यानी कि कंस्ट्रक्शन, संबल यानी कि सहारा। फिर आगे अब हम अभ्यास प्रश्न करते हैं कि सतत लक्ष्यों में कितने लक्ष्य शामिल है, तो हमने अभी पढ़ा सत्रह, सत्रह के नाम भी पढ़े। आयुष्मान भारत का संबंध किससे है? एक तो हमने पढ़ा आयुष्मान भारत, एक हमने पढ़ा राष्ट्रीय आयुष मिशन। तो राष्ट्रीय आयुष मिशन तो था कृषि से, और आयुष्मान संबंधित है किससे? स्वास्थ्य से। फिर है कि ब्लैंक कार्यक्रम के अंतर्गत कन्या भ्रूण हत्या रोकने में बालिका शिक्षा प्रोत्साहन का उद्देश्य रखा गया। तो आप मुझे बताइए comment section में कि किस कार्यक्रम के अंतर्गत जो कन्या भ्रूण हत्या है उसे रोकना और बालिका शिक्षा प्रोत्साहन का उद्देश्य रखा गया। तो हमने क्या किया था? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाएंगे कैसे बचाएंगे? कन्या भ्रूण हत्या रोकने से। और उसका शिक्षा का प्रोत्साहन कैसे होगा? उसे पढ़ाने से। तो इसका उत्तर क्या होगा? बीबीपीपी यानी कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। सरकारी और निजी अस्पतालों में कैशलेस इलाज हेतु कौन सी योजना प्रारंभ की गई थी? तो कैशलेस इलाज हो इसके लिए कौन सी शुरू की गई थी? आयुष्मान भारत की गई थी कि सरकारी और जो निजी अस्पताल होंगे वहाँ पे सामाजिक रूप से हो या आर्थिक रूप से जो पिछड़ी जनजातियाँ होंगी उनका कैशलेस इलाज उपलब्ध होगा। और मुख्यमंत्री जो निःशुल्क दवा योजना थी और जो मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना थी उसमें क्या थी कि जो सर्वाधिक उपयोग में आने वाली दवाइयाँ हैं उनका जो चिकित्सा संस्थान है वहाँ पे निःशुल्क उपलब्ध हो वहाँ पे, और बीमारियों का निःशुल्क जांच प्रदान की जाए।
फिर है राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना का उद्देश्य क्या था? इसका क्या था कि माता और जो शिशु है उसकी मृत्यु दर को कम करना, तभी क्या होगा, जननी और शिशु सुरक्षा होगी। राजस्थान में चलने वाली आर्थिक क्षेत्र की दो योजनाएं, तो हमने कौन कौन सी पढ़ी थी? भामाशाह रोजगार सृजन, भामाशाह योजना, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना और मुख्यमंत्री युवा संबल योजना। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना में तो क्या था कि दो वर्ष के लिए बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा जो शिक्षित युवा है। भामाशाह योजना में क्या था कि वित्तीय हो और जो गैर वित्तीय लाभ है वो सीधे जरूरतमंदों तक पहुंचाए जाए, ये तो था भामाशाह योजना में। फिर था पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, तो जिसमें ग्रामीण युवा थे उनका उनका कौशल विकास करके उनकी गरीबी का निवारण करना था। और जब भामाशाह रोजगार सृजन योजना था उसमें क्या था कि जो शिक्षित बेरोजगार थे, महिलाएं होगी, अनुसूचित जाति, जनजाति, दिव्यांगजन, इन ये सब थे, इन्हें स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना, ये किसमें था? भामाशाह रोजगार सृजन योजना में। सतत विकास गोल 2030 हमने पढ़ा, यूएनओ द्वारा 2015 के अंदर सतत सतत विकास एजेंडा को अपनाया गया था यूएनओ के सदस्यों द्वारा। इसमें सत्रह लक्ष्य है और 2030 तक इसे पाने का उद्देश्य बनाया गया है। महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए चलाई जाने वाली योजनाएं, तो हमने कौन सी पढ़ी थी? I am Shakti fund, मुख्यमंत्री राष्ट्रीय योजना, जिसमें लड़कियों के साथ और शिक्षा में सुधार किया जाएगा। I am Shakti fund में क्या क्या किया था कि महिला स्वयं सहायता समूह को आर्थिक सहायता दी जाएगी और महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। फिर एक साझा अभियान था जिसमें बाल विवाह में मुक्ति प्रदान कर प्राप्त करना था। फिर गरिमा बाल, बालिका शिक्षण, बालिका संरक्षण और सम्मान योजना था, उसमें जो कोई व्यक्ति हो या संगठन हो जो बालिका संरक्षण में संलग्न है उसे सम्मानित किया जाएगा। फिर एक था स्वावलंबन योजना। स्वावलंबन योजना में क्या था कि जो गरीब महिलाएं थी या विधवा थी या परित्यक्ता थी या जो ग्रामीण महिलाएं थी, गांव की महिलाएं थी, उनका जीवन स्तर में सुधार लाना स्वावलंबन योजना थी। हमने ऊपर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो अभी पढ़ ही लिया कि कन्या भ्रूण हत्या रोकना और बालिका शिक्षा का प्रोत्साहन देना। तो ये हमने आज पाठ पूरा कर लिया, जो विशेष जो विकास योजनाएं थी राजस्थान की, या सीधा बोला जाए कि राजस्थान या भारत में भी कई जगह पर है ये, इनमें से काफ़ी योजनाएं। तो इसी के साथ में हमारा जो आज का पाठ है पूरा होता है। कल मिलेंगे नए पाठ के साथ में, जिसका नाम है जन जागरण एवं सामाजिक सुधार हेतु राजकीय प्रयास। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर दें ताकि जैसे वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। अपने व्यूज़ जो है वो कमेंट में डालिए, आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो कमेंट में डालिए, हुआ तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगी वो वीडियो में। इसी के साथ में जय हिंद, जय भारत।